इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी एबविडा 50 मिली ग्राम टैबलेट टाइप दो डाइबिटीज मेलिटिस के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है स्वस्था हार और नियमित व्यायाम के साथ इसे ब यायाम या अन्य दवाएं अकेले ब्लड शुगर लेवल को नियंतरित करने के लिए पर्याप्त साबित न हो इसे अकेले या डाइबिटीज की अन्य दवाओं के कॉम्बिनेशन में लेने की सलाह दी जा सकती है इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है तक आपके डॉक्टर द्वारा सलाह न दी जाए तब तक दवा लेना बंद न करें इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े देशानिर देशों का गंभीरता से पालन करें आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नि का सिरदर्द, चक्कराना, बेहोशी और मूह सूखना के लक्षनों को पहचानना और इनसे निपटने के तरीके जानना आवश्यक है। आप शुगर या ग्लूकोस कैंडी साथ रखें और अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव हो तो आप इसे ले सकें। यदि दुश प् बंधित समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। कुछान्य दवाएं जो आप ले रही हैं इस दवा के कार्य में हस्तक्षेप कर सकत हैं। इसलिए यह सुनिश्चित करें कि आपके द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सभी दवाओं की जानकारी आपके डॉक्टर को है। इस दवा का सेवन करते समय शराब को सीमित मात्रा मिले क्यूंकि इससे ब्लड शुगर के स्तर में कमी आने का जो खिम बढ़ सकता है। दवा सही तरीके से काम कर रही है इसकी जाच करने के लिए आपको किड्नी फंक्शन और ब्लड ग्लुकोज लेवल जैसे नियमिट टेस्टों की आवशक्ता पर सकती है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो वि सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद।